पुलिस फर्ति पेपर लेक मामले को लेकर पिछले 14 दिनों से ग्रामिक अंशल पर बैठे युवार कॉंण्ग्रेस ने अंशन खदम कर दिया है अबिवार को परदेश कॉंण्ग्रेस की सह परभाली संजय दस ने उपायक्त कराले के बाहर क्रामिक अंचन पर बैठे युवा कॉंग्रेस के कारेकरतां को जूस पिलाकर अंचन खतम करवाया युवा कॉंग्रेस ने परधानमत्री के कारेकरम को देखते हुए यहां अंचन वापिस लिया है सहपरवाली संजेदत ने कहा कि पुलिस फर्टी पेपर लिख होने के बाद युवा कॉंग्रेस के कारेकरता पूरे परधीश फरमे करमिक अंचन पर बैठे थे और इस सरकार को मजबूरन इसकी जान सीबियाई को सौपनी पड़ी उन्हें ने कहा कि मोजी सरकार ने दो करोड रोजगार हर साल देने का वाइदा किया था लेकिन रोजगार तो नहीं मिला जहां रोजगार के अफसर मिट रहे हैं वहां पर भी युवाओं की साथ दोखा किया जा रहा है परदेश में पेपर लिख हो रहे हैं और यह सरकार खामोश बैठी है जिसके खिलाब पुरे परदेश में युवा कॉंग्रेस के कारे करता क्रमी कंशन पर बैठे थे लेकिन परदान मंतरी शिमला आ रहे हैं ऐसे में सोहार्द पुरेंड महौल बना रहे हैं इसको देखते हुए युवा कॉंग्रेस का क्रमी कंशन खतम करवाया गया है उन्हेंने का कि पेपर लिख मामले की जांच सीबियाई को सौंपी है लेकिन जांच शुरू नहीं कि गई ऐसे में जल्द इसकी जांच सीबियाई शुरू करे और यह जांच हाइज कोड की निगराने में होनी चाहिए अगर यदि ऐसा नहीं होता है तो कॉंग्रेस ब्लॉ भाई निगम बंडारी जी के नेत्रितु में पूरे प्रदेश में हर जिल्ले में युवा कॉंग्रेस के हमारे पदरिकारी साथी हिमाचल के युवाओं के उपर जो पेपर लीग के कारण अन्याय हुआ है उसके विरुद आवाज उठाने के लिए चेन हंगर स्ट्राइक पे बैठे ये अब स्पष्ट हो गया है कि जिस भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार ने चुनावी वादों में दो करोड रोजगार हर साल देने का वादा किया था उसने वो वादा खिलाफी तो की लेकिन साथ में और बत्त बात जो रही के रोजगार चिनने का काम किया चोहत्तर हजार युवाओं के साथ इस भारतिय जन्ता पार्टी सरकार ने धोका दिया और इसके खिलाफ हमारे युवा कॉंग्रेस के साथियों ने एनिस युवाओं के साथियों ने मिलके उनसे जो है ये जन आंदोलन छेड़ा कल परसूं प्रधान मंत्री जी आ रहे हैं बहुत उमीदे हैं चार साड़े चार साल में जो डबल इंजन का वायदा किया वो पूरे तरीके से गाड़ी सहित पट्री से उत्रा हुआ है हमारी अपेक्षा है कि कुछ यहां पर योजना है खास कर युवाओं के लिए महिलाओं के लिए किसानों के लिए मजूरूं के लिए जो है ये प्रधान मंत्री जी आये हैं ये करेंगे के चैनल के लिए शमला से पुश्पेंदर कुमार के रिपोर्ट